अस्सलाम वालेकुम। हाँ जी, आज हमने बनाया यहाँ पर Shaljum ka achar और ये बहुत डिलीशियस बनता है, खट्टा होता है, डाइजेस्ट सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है, आपका खाना बहुत जल्दी हज़म हो जाता है। आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। यहाँ पर हमने सबसे पहले लिए है 2 किलो Shaljum लिए हैं, ये देखें, और हमने इसको स्लाइसेस में कट कर दिया है। और इसके स्लाइस थोड़े मोटे काटिएगा, बहुत थिन नहीं काटिएगा क्योंकि वो आपके अचार में डिज़ोल्व हो जाएंगे, फिर इतना अच्छा नहीं रहेगा, ठीक है। थोड़े मोटे मोटे स्लाइस काटने हैं आपने। और इसको हम बॉईल करते हैं, ठीक है। इसको हमने इतना बॉईल करना है, इसमें एक कनी रह जाए, जैसे आप चावलों में छोड़ते हैं, ठीक है। ये देखें, ये बॉईल हो गए हैं और बिल्कुल गले हुए नहीं है, थोड़ी सी इसमें कसर है, ठीक है। उसको स्टेनर पर डाल के आप स्टेन कर लें। और ये देखें, थोड़ा मैंने फैलाया हुआ है ताकि ये अच्छे से ड्राई हो जाए और ठंडे हो जाएं, ठीक है। अब ये चलते हैं इनके स्पाइसेस की तरफ जो डालने हैं हमने। सबसे पहले हमारे पास पिसी हुई राई है, ये हमने हाफ कप लेनी है पिसी हुई राई, ठीक है। ये इसकी मेजरमेंट है। और इसी के साथ हमने Vinegar लेना है, सिरका 1/4 cup, ठीक है। 1/4 cup हमने सिरका लेना है। और हमने लेना है red chilli powder 3 tablespoon. यहाँ पर हमने Red chilli powder add करा है, आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं जो स्पाइसेस ज़्यादा खाते हैं। यहाँ पर क्रश चिली है 2 tablespoon और लहसुन अदरक का पेस्ट है हमारे पास 4 tablespoon. और इसी के साथ हमारे पास है छोटा सा पीस हमने गुड़ का लिया है, ये देखें छोटा सा 1 inch का होगा ऑलमोस्ट। ये हमने गुड़ का पीस लिया और 2 tablespoon यहाँ हम Salt ऐड कर रहे हैं। अगर नमक जब आप पानी ऐड करें कम लगे तो आप और ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब हमने यहाँ पर अपने जार में Shaljum ऐड करने हैं क्योंकि हमने ये जार में ही कन्वर्ट करना है, वरना मैं आपको एक बाउल में करके दिखाती, लेकिन ये जार में ही शिफ्ट करा है हमने, ठीक है, डायरेक्ट, तो इजी रहेगा। अब हम इसमें सारे स्पाइसेस ऐड करते जाते हैं। हमने राई डाल दी इसके अंदर, पिसी हुई Vinegar डाल रहे हैं। इसी के साथ हम इसमें Red chilli powder डालेंगे, क्रश चिल्ली डालेंगे, ये देखिए लहसुन अदरक का पेस्ट डाला और Salt भी और गुड़ भी दोनों हम साथ साथ वो भी ऐड कर देंगे और हल्का सा इसको शेक करेंगे और हम इसको 2 दिन के लिए बंद करके रख देंगे धूप में। इसको ज़रूर 1-2 दिन आपने धूप ज़रूर लगानी है, अचार बहुत अच्छा सा रेडी होगा। ये देखें ये ऐसा मिक्स हो जाएगा। अब मैं इसको कवर करके इसको रख दूंगी, 2 दिन इसको धूप लगाऊंगी, उसके बाद हम इसको 2 दिन बाद खोलेंगे, ठीक है। ये हमारा हो गया। अब हम इस, ये देखिए अब हमें 2 दिन हो गए हैं। 2 दिन बाद देखें ये थोड़ा ऐसा हो गया, थोड़ा वाटरी है नीचे से, ठीक है। अब हम इसको खोल के इसके अंदर पानी ऐड करेंगे।
पानी आप six to eight glass add कर सकते हैं। यहाँ मैंने आठ ग्लास पानी ऐड करा है, ठीक है, इसमें, क्योंकि दो किलो Shaljum है तो बहुत होता है, तो मैंने इसमें आठ ग्लास पानी ऐड करा है। ये देखिए, और पानी ऐड करके आप इसको हिलाएंगे अच्छे से तो, और फिर इसको, ये देखिए मुझे यहाँ पर नमक थोड़ा कम लग रहा था, मैंने इसमें वन tablespoon भर के नमक ऐड करा है। ये देखिए, अब एक दिन दो दिन बाद हमने ये अचार निकाला है और अब हम इसको डिश आउट करके दिखाते हैं कि इसकी कैसी शक्ल आई है। ये देखिए, ये आपका ज़बरदस्त सा Shaljum ka achar रेडी है। ये खट्टा बना था, बहुत टेस्टी था, आप लोग ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, एक ये देखिए Shaljum भी बिल्कुल गल गए हैं, मैंने फोर डेज़ लगे हैं इसको, और बिल्कुल आपका Shaljum ka achar रेडी है। ये देखिए मज़ेदार सा। Like share subscribe my channel. अल्लाह हाफिज़।